सो जय Hind and welcome back to Ut Guide YouTube channel. और इस वीडियो में एक बार फिर से सबका स्वागत करते हैं। तो westbengal health recruitment board की तरफ से GNM staff nurse grade 2 के लिए रिक्रूटमेंट का नया नोटिफिकेशन आया है। तो सभी के लिए गुड न्यूज़ है, इस साल यानी कि 2022 सेशन में दो भी कैंडिडेट का जीएनएम नर्सिंग कोर्स जो कंप्लीट हो गया, जिसका पास सर्टिफिकेट और रजिस्ट्रेशन दोनों आ गया है, वो अप्लाई कर सकते हैं। जिसका अभी भी अपेयरिंग है, यानी कि 2022 में वेस्ट बंगाल बोर्ड का अभी भी फाइनल एग्जाम नहीं हुआ, तो वो कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि 2 दिसंबर 2022 के हिसाब से आपके पास पास आउट सर्टिफिकेट यानी जीएनएम पास आउट सर्टिफिकेट और रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट दोनों होना चाहिए, तब जाके अप्लाई कर सकते हैं। तो दूसरा बोर्ड के जो कैंडिडेट है उसका तो हो गया, लेकिन वो कैंडिडेट अप्लाई कर सकते कि नहीं, इस वीडियो में पूरा जानकारी मिल जाएगा। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। तो जो स्टार्टिंग डेट है, तो देखिए इसमें तो बहुत सारा वैकेंसी है, टोटल है 6000 प्लस वैकेंसी जो जीएनएम और बीएससी पोस्ट बेसिक बीएससी दोनों मिला के 6000। उसमें से हम खाली बात करेंगे इस वीडियो में जीएनएम के बारे में। तो जीएनएम में जो कैटेगरी है रिक्रूटमेंट का वो है स्टाफ नर्स ग्रेड 2, ठीक है, जिसमें वैकेंसी है 3000 से ज़्यादा। जीएनएम के खाली बात कर रहा हूँ, और पोस्ट बेसिक बीएससी और बेसिक बीएससी के अलग से है, ठीक है। तो देखिए स्टार्टिंग डेट है 9 दिसंबर 2022 से लेकर 23 दिसंबर 2022 दोपहर के 2 बजे तक आप लोग ऑनलाइन में फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और फॉर्म फिलअप एप्लीकेशन फ़ी कितना लगेगा, 210 रुपीज़ आपको पेमेंट करना है सभी कैंडिडेट को। और एस सी को अगर रिलैक्सेशन मिल जाएगा तो वहाँ पे आपको फ़ी कम लगेगा, ठीक है, लेकिन 210 रुपीज़ ऑनलाइन में आपको पेमेंट करना होगा। और सैलरी देखिए अच्छा खासा 36,000 अप्रॉक्स आपको सैलरी मिल जाएगा। इन हैंड आपको 27,632 आपको सैलरी, ठीक है, जो कि आपका हैंड मिल जाएगा हाथ में। और देखिए यहाँ पे मेल फीमेल दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जीएनएम में मेल में का जो है वैकेंसी थोड़ा कम है, फीमेल के लिए ज़्यादा है। टोटल मिल के जीएनएम मेल और फीमेल कैंडिडेट और ओबीसी पीडब्ल्यूडी सारा कुछ कास्ट कैटेगरी मिला के 3608 टोटल वैकेंसी है, ठीक है, जीएनएम में मेल और फीमेल मिले के। और इसके लिए आपको अप्लाई करने के लिए इंडियन सिटीजन होना चाहिए, साथ ही साथ आपका general and midwifery nursing यानी जीएनएम कोर्स कंप्लीट होना चाहिए। आप देख सकते हैं पास पास्ट होना चाहिए, ठीक है, रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से। और उसके साथ आपका वेस्ट बंगाल या फिर इंडियन नर्सिंग काउंसिल से आपका अगर आप लोग कंप्लीट किए तो अप्लाई कर सकते हैं। उसके साथ रजिस्टर होना चाहिए एज ए नर्स के हिसाब से आपको वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिलिंग से, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे नॉलेज होना चाहिए कि बंगाली या फिर इंग्लिश जिसमें आपको बोलना और लिखना आना चाहिए, ठीक है। तो बंगाली या नेपाली जिसमें से कोई भी एक में अगर आपके पास बंगाली सब्जेक्ट है, बंगाली में मीडियम से पढ़ाई किए तो बंगाली में लिखना बोलना आना चाहिए, या फिर अगर नेपाली है तो नेपाली में बोलना लिखना आना चाहिए, तब जब अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं आपको तो जो अप्रूव करता है वो तो इंडियन नर्सिंग काउंसिलिंग करता है और जो रजिस्ट्रेशन करता है वो है स्टेट नर्स काउंसिलिंग करता है। तो इनमें से कोई भी एक में होने से आपका हो जाएगा। और रजिस्टर होना चाहिए वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिलिंग से, ये रजिस्टर जो सर्टिफिकेट है वो वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिलिंग से होने से अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे मिनिमम एज अठारह साल, मैक्सिमम उनचालीस साल, रिलैक्सेशन एज पर गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से आपको जो है दिया जाएगा, ठीक है। और एप्लीकेशन फ़ीस जैसे कि मैंने बोला आप लोगों को कि दो सौ दस रुपये आपको पेमेंट करना है, जो कि आपको ऑनलाइन में पेमेंट करना है। Money order, cheque book, draft, इसमें आपको लोग अप्लाई नहीं कर सकते। और एज रिलैक्सेशन जैसी एज में छूट आपका जनरल के लिए उनचालीस साल मैक्सिमम है, एससी के लिए पाँच साल, एसटी के लिए पाँच साल, ओबीसी के लिए तीन साल छूट आपको मिल जाएगा एज में, ठीक है। और यहाँ पे मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा, यानी कि सिलेक्शन जो है कोई भी रिटर्न एग्जाम वगैरह आपका नहीं होगा। तो यहाँ पे देखिए सिलेक्शन कैसा होगा। तो मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन के लिए आपको एकेडमिक क्वालिफिकेशन टेन और ट्वेल्व मिला के आपका जो कि पचहत्तर रहेगा, उसमें से डिवाइड कर दिया जाएगा मार्क्स को, ठीक है। और वर्क एक्सपीरियंस में टोटल टेन मार्क्स रहेगा और एक इंटरव्यू होगा खाली आपका, तो इंटरव्यू में पंद्रह मार्क्स, तो टोटल हंड्रेड मार्क्स का आपका एक बेसिक सा कैलकुलेशन किया जाएगा जिसमें से सिलेक्शन होगा। तो मेन जो सिलेक्शन होगा लास्ट में जाके आपका एक इंटरव्यू लिया जाएगा जिसमें पंद्रह मार्क्स का रहेगा। लेकिन आपका अगर क्लास टेन में ज़्यादा मार्क्स है तो अच्छा या फिर स्कोर मिलेगा आपको, ट्वेल्व में ज़्यादा है तो अच्छा और भी अच्छा है। अगर वर्क एक्सपीरियंस है उसके साथ तो उसमें भी आपका ज़्यादा मिलेगा मार्क्स। तो यहाँ पे देखिए पूरा डिटेल्स में मैं आपको समझाता हूँ। मान लीजिए किसी का यहाँ पे देखिए क्लास टेन में एक सेकेंडरी में मैट्रिक जिसको बोलते हैं उसमें से आपको टोटल दस मार्क्स यानी हंड्रेड परसेंट में दस, माने सौ मार्क्स में से सौ अगर मिलता है आपका, मान लीजिए मैं आपको एग्जांपल के लिए बोलूँ तो आपको दस मिलेगा वहाँ पे। अगर सौ में से नब्बे है तो आपका नौ मिलेगा। तो ऐसा करके आप यहाँ पे जो है एप्लीकेबल है, ऐसा करके डिस्ट्रीब्यूशन किया जाए मार्क्स को, ठीक है। और हायर सेकेंडरी में देखिए पच्चीस रहेगा, ठीक है। तो सौ में से पच्चीस यानी कि कोई कैंडिडेट पाँच सौ में से हायर सेकेंडरी में पाँच सौ मिलता है तो उसको पच्चीस मिलेगा। अगर नाइन्टी परसेंट रहेगा तो उसके लिए थोड़ा नंबर कम जाएगा, ठीक है। तो ऐसा करके जो है डिस्ट्रीब्यूशन होता है मार्क्स, जैसे बहुत सारे जॉब में होता है, यहाँ पे भी सेम है कैलकुलेशन थोड़ा, ठीक है। उसके बाद देखिए नर्सिंग में रहेगा कितना पैंतीस, ठीक है ना, तो उसमें से भी सेम है आपका। अगर टोटल नर्सिंग एग्ज़ाम आपका 600 में होता है मान लीजिए, ठीक है, तो उसमें जाकर 600 से 600 मिलता है तो मिलेगा टोटल 35 मार्क्स आपको, ठीक है, परसेंटेज के हिसाब से, ठीक है। फिर देखिए परसेंटेज के हिसाब से, हाँ थर्टी फाइव परसेंट या फिर पच्चीस परसेंट, तो ऐसा करके परसेंटेज के हिसाब से मिलेगा। फुल मार्क्स रहने से फुल मार्क्स मिलेगा। अगर परसेंटेज कम होगा हंड्रेड परसेंट के कम, तो उसके हिसाब से डिवाइड करके जो भी मार्क्स आएगा वो आपको मिलेगा, ठीक है। और registration West Bengal nursing counselling documents to attach, तो इसके लिए कोई भी मार्क्स नहीं है, ठीक है, लेकिन वो होना चाहिए। और आपका डिप्लोमा वन या रिलेटिव उसके लिए पाँच मार्क्स है, लेकिन ये भी कंपलसरी नहीं है। और और एक्सपीरियंस जो है वो भी कंपलसरी नहीं है।
ठीक है। तो डिप्लोमा जो है वो वन ईयर का एक डिप्लोमा के बाद में यहाँ पे बोला गया, लेकिन वो और वर्क एक्सपीरियंस जो है दोनों कंपलसरी नहीं है, एसेंशियल है, अगर होने पे भी होगा, नहीं होने पे भी कोई बात नहीं। और लास्ट में देखिए वर्क एक्सपीरियंस पे भी दस मार्क्स रहेगा, ठीक है। टोटल करके ऐसे करके आपका मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन होगा, देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह, ठीक है। अगर आपका बारह महीने का कोई एक्सपीरियंस आएगा तो जीरो मार्क्स मिलेगा, चौबीस महीने के ऊपर है दो मार्क्स, तो ऐसे करके आपका वर्क एक्सपीरियंस का टोटल दस मार्क्स आपको दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए, तो डिटेल्स आप लोगों ने शायद समझ लिए होंगे, और भी ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप लोग official website में जाके विजिट करके देख सकते हैं। तो जो स्टार्टिंग डेट है नौ दिसंबर 2022 से लेकर तेईस दिसंबर 2022 तक ऑनलाइन में फॉर्म को आप लोग फिलअप कर सकते हैं। और वर्क एक्सपीरियंस और एक साल का जो डिप्लोमा चाहिए अलग से, उसके मैंडेटरी नहीं है, ठीक है, वो दोनों मैंडेटरी नहीं है। अगर आपके पास है तो भी है, चल जाएगा, नहीं है तो भी थोड़ा मार्क्स आपका घट जाएगा ही है। और लास्ट में जाके जो इंटरव्यू होगा पंद्रह मार्क्स का, वो अगर अच्छा करते हैं तो लास्ट में जाके वहाँ पे भी आपका सिलेक्शन होने का बहुत सारा चांसेस है। तो चलिए इस वीडियो में इतना था अपडेट, आगे के जानकारी पाने के बने रहे। वीडियो थोड़ा लेट आ रहा है, कुछ दिन बाद से रेगुलर आपको वीडियो मिल जाएगा। तो मिलता है अगले वीडियो में। जय हिंद फ्रेंड्स।